हलो दोस्तों, लास्ट लेक्चर दे विच आपा ठोसा दे रुपांतरम ते गल किती सी, काफी कोश्चन्ज रूँ आपा डिटेल दे विच किता सी, के एक ठोस नो जो दो दूसरे ठोस बदलेया जानदा है, तो उस थे सब तो पहली काल ओदे जड़े आयतन होंदेने, की साल्व करना सी, आपा बड़ी डिटेल्ज गल किती सी, उसे लगाता आता अग्ये चल दे होए, कुछ खोर कोश्चन्ज थे आपा गल कार देया, स्टेटमेंट और दे समने पहिए, देखो, की लिख्या होया कोश्चन दे विच, एक सेंटीमेटर व्यास वाली, आठा सेंट जोन दे है, स्लेंडर शेप जोन दिए, उधा व्याज देता, एक सेंटीमितर, अर्ध व्यास वाली चोटी आर लेके चल दिया, अर्ध जोन दे होगourd, एक वटे तो सेंटीमितर, आठ सेंटीमितर लंबी, स्लेंडर दे, लंबाई, या उच्चाई के होन दिया, ति आधा स बिल्कुल जिमे स्टेटमेंट देती हैं जिमे ठोज देता है ओधे अकॉर्डिंग आपा मेशन कर रहे हैं कहने कि तामबे दी छाड़नू एक समान चड़ाई वाले अठारा मिटर लंबे एक तार दे रूपच बगले जानता है एस रूपच देता एक तार च बदलता तार किस शेप छुन दिया फर्दर ओवी स्लेंडर शेप छुन दिया या बेलन शेप देवे छुन दिया जिरी लंबाई देती अठारा मिटर हुन लंबाई दा मतलब की हो गया उचाई एथे आपा छोटी एच लेके चल रहे हैं एथे आपा वड़ी एच लिख लागी ता ए होगी अठारा मिटर केंदे तार दी मोटाई हुन एक सिंपल जी गाल है आपा जो तार नूँ देखने है तार आल्मूस्ट एस अकॉर्णि इस चीज लोन दी है ताह कि दी मोटाई ऊंटी की होगी तार दाक व्यास होगी थे आप व्यास पता करने अपत अर्द व्यास मेंधी पता वड़ी हा एक स्कोस्चन सब तो वड़ी समस्या की है 100 संतिमिटर 2000 की है मिटर तो पहला आपा इकाईयां बराबर करांगे सारे नू सेंटिमेटर कर रहे हैं ए हो गया अठारा गुना सो अठारा सो सेंटिमेटर हुन छाड़ नू तार्च बदलता एक ठोस नू दुजे ठोस बदलता ता फिर की होया छाड़ दा आइतन किदे बराबर हो गया तार दे आइतन दे एवी सलेंडर है ओवी सलेंडर है पाई आर दी दो एच एथे आपद छोटी आर छोटी एच लेके चल रहे हैं पाई वड़ी आर दी दो एच पाई नाल पाई कट गया दोनों पास से पाई पे है आर एक वटे दो, दो का आता है, दो बार, ह अठ, वड़ी आर नहीं पता, ह किन नहीं, अठारा सो हुन दो एकम दो, चार दुनी अठ, दो एकम दो, दो दुनी चार हुन अठारा सो उद्दर गया, उद्दर जाके होगी वंड, दो वटे अठारा सो नौ सो केड़ी संख्यादी दो भर भुना करके आयाँ देखो नौ हो गया तिन गुना तिन दो जिरुआ ता मतलब एक जिरो एक जिरो या दस गुना दस ता ए हो गया, एक वटे ती दी कात दो, दो कात ना, दो कात कट गी, ता आर हो गया, एक वटे ती सेंटिमिटर, बट अपनू चाहिदी है तार दी मुटाई, अपनू व्यास चाहिद है, व्यास होंद है, दो गुना आर, दो गुना एक वटे ती, दो दे पहाड़े ते गया, ता जेड़ा व्यास आगया एक वटे पंदरा सेंटीमेटर ता ए अपना कुश्चन है में चीज बस तो हनुए चीज ते आँच होनी चाहिए दी है कि जेड़ा ठोस या जिस अबजेक्ट या वस्तो दी गल कर रहे है वो किस शेप दे विच है अपना नेक्स कुश्चन ते चलने है अपना नेक्स कुश्चन आप या है उधी एक्जामपल बड़ा वदिया कुश्चन है बस थोड़ा जा स्टेटमेंट नूँ एक त्यान पढ़ना है कि स्टेटमेंट दित्ता की गया है देखो 12 सेंटीमेटर व्यास अते 15 सेंटीमेटर उचाई वाला एक बेलण की की दिखता गया है आप अनुक बेलण देता जिदा व्यास देता 12 सेंटीमेटर ते अर्द व्यास किनना हो 12 वटे 2 6 सेंटीमेटर अते उचाई मानलो वड़ी उचाई 15 cm कहनदा एक बेलल आईस्क्रीम दे नाल पूरा परिया गया है 21 लंडरा कार बरतन है ओदे विच आईस्क्रीम है आईस्क्रीम दे नाल परिया होय है इस आईस्क्रीम नो उच्चाही 12 cm अते व्यास 6 cm वाले शंक्रीम विच परिया गया है नाल पनू शंक्रीम देता जिरी उच्चाही छोटी एच 12 cm देती अते व्यास 6 cm देता ते जे व्यास 6 cm है अर्द व्यास किन्ना हो गया 6 वटा 2 3 cm वाले शंक्रीम विच परिया जाना है जिन्ना दा उपरी सिरा अर्द गोला कार है ता एदा मतलब एड डाइगराम जेडी बन गी एस अकॉजिक बन गी अर्द जेडी एज आइस क्रीम है उन्न एस फार्म जेवे आपा कहने ना softी आइस क्रीम नी हुन दी है एस शेप जाए ता हुन जेडी आइस क्रीम है एदे विच्चो निकल गे एस शेप जागी कहने उन्ना शंकुआं दी गिंती पता करो आपा एप पता करने है कि एस टाइप दे एस अकार दे किन्ने शंकुप परे जा सकते है किन्नियां softीयां बन सकते है नाल मेंशन करता एदा ते अर्द व्यास तिन ने ते जडी एस दी उचाई किन्नियां 12 हुन अगर ते अनल देखिए एक कोशन डबल कोशन बन गया कि में एता हो गया ठोस सांदा संयोजन जिस दे विच आइस क्रीम जारी है आपा जिसनों आइस क्रीम पार रहे है तब पहला मैं इस ते गल कर रहे हैं इन्हों आपा बात छेड़ांगे हुन जिड़ा आइस क्रीम वाला शंकू बने है या ठोस बने है और किस किस शेप चे बने है अर्द गोले अते शंकू दी शेप ठीक हुन ओदे विच जड़ी आइस क्रीम दी मात्र है किन्नी होनी है जिन्नी ओदे विच जग है क्योंकि जड़ी आइस क्रीम है उस सारी एथे पर ही जाओगी तब ए असल दे विच की हो गया इस दा आइतन हो गया अदे विच केड़ी केड़ी चीज है केड़ा केड़ा ठोस है इकता हो गया अर्द गोला अर्द गोले दा आइतन दूसरा हो गया अपना शंकु दा आयतन, चीक, अर्द गोले दे आयतन दा फॉर्मूला, दो वटा तिन, पाई आर्दी तिन, शंकु दे आयतन दा फॉर्मूला, एक वटा तिन, पाई आर्दी दो एच, सांजा कड़ दें हाँ, निच्चे तिन पे है, एक पाई पे है, आर्दी काथ तिन है, मतलब आर तिन वार है, आर दी कात दो है, आर दो बार है, तद दो कात संजी निकल गी, एक वटा तिन, पाई संजा निकल गया, आर दी दो, एथे बाच गया दो, तिन दे विच ओ एक कात गई आर, प्लस, आ संजा, आ संजा, आ संजा, आ संजा, एच, तद कीमत हले बाच परा पता करो मन लो ए जड़ी गिंती है ए एन होगी ता फिर की हो या स्लेंडरा कार जड़ा भी ठोस या बरतन दिता हो या ओदे विच्चो आइस क्रीम लूँ आपा इनना शंकुआँच पाता किन्ने शंकुआँच पाता किन्ने शंकुआँच पाता एन ता जिन्नी आइस क्रीम दी मात्रा मैं हो उपर रब कर रहे हैं थोड़ा कोश्चन क्लियर हो जूगा ता की होया जिन्नी बेलना कार बरतन विच आइस क्रीम दी मात्रा है ओग की दे पराबर आई अपने को ले जिन्नी आइस सौफ्टियां बननगे शंकु बननगे अन गुना आईस क्रीम वाले शंकुआँदई मात्रा कहलो या आईतन कहलो एदा फार्मूला हो गया पाई आर दी दो एच क्योंकि आईस क्रीम में दे विच्च है एदा फार्मूला आ रहा आपा सौखा करना लिक और एज़टी शड़ता सी ताकि जल्दी हल होजे अगया पहला नहीं देखो पाई नाल पाई कट गया वड़ी आर छे दो का आता है दो बार वड़ी एच पंदरा एन गुना इक वटा तिन छोटी आर तिन दो का आता है दो बार छोटी आर तिन छोटी अच चागी बारा हुना अपना इनूँ की करांगे हल करांगे हल करके जो आ गया वह अपना किया जू आंसर कुश्च थोड़ आत्या आनल समझने है बस आपा concept बहुत सौक है तिन दिन आल तिन काट गया n गुणा तिन तिन दुना छे प्लस बारा n गुणा तिन बारा ते छे ठारा एक केथे तुसे की कार सब्सक्राइब तुसे यह दिन गुणा करने शुरू कर दोगे छी कमशी की छत्ती छत्ती दी पंद्रा गुणा करांगे पांसो चाली पर जूरूरत नहीं हैगी क्योंकि ओधना कोशन थोड़ा टिपिकल बाजू देखो जदो आप इन्हों हल करांगे ता ए जल्दी हल होगा रेधर देन उन्हों कम्प्लीट कैलकूलेट करते है तिन एकम तिन तिन दुना छे छे एकम छे छे तिया ठारा तिन एकम तिन पंद्रा दो पंजे दास ता एदा मतलब जेडी ओस बरतन दे विच आइसक्रीम सी ओदे नाल एस टाइप दे दस शंकू परे जा सकते हैं तो ए अपना कुश्चन सी अपना नेक्स कुश्चन ते चल दे हैं नेक्स कुश्चन की केंदे नेक्स कुश्चन आगया अपना एक कुश्चन फ्लो आला है फ्लो ना मतलब एच बहा दिता होया देखो कोशिंच की क्या, आप पहला स्टेटमेंट पढ़ देया, छे सेंटीमेटर चौड़ी, देर सेंटीमेटर डूंगी, एक नहर विच एस बहा अधिनाग पानी चल रहे है, ता नहर देती, चुड़ाई ब्रेथ, छे सेंटीमेटर, डूंगाई उचाई, एक पॉइंट, पन सेंटीमेटर, पानी दावहा आदेता, दस किलोमेटर प्रती कांथा, दीर अफ्तार वर वेरेहा है, तीम इंटा विच एह नहर किन्ने खेतरफल विच सिंचाई करेगी, जदो सिंचाई दे लई, आठ सेंटीमेटर डूंगाई चाई रहे, डूंगे दा मतलब उचाई ह होगी, हुँँ एक चीज़, थे दो-तीन चीज़ दा दे विच बड़ी तो हनुप कन्फ्यूजर होनी, आप उते गल करांगे, नैर तो पानी गया खेत दे विच, सिंचाई लेगी, खेत दा खेत तरफल हो गया, ए जिन्ना आपकेना है, फसल वासते पानी खड़ा हुँद है, यह दास था, पहला कम, ता एदा मतलब जिन्ना और नैर चीज़ पानी होगा, थोड़ी आपकेने ती मिंटा विच, जड़ा दे को कॉश्चन समझो, नैर दे आदी आ, उचुड़ाई देती, आ डूंगा ही, इस भाहा आना पानी चाल रहे है, बिल्कुल प्रैक्टिकल सफल तक सिंचाई होनी है, आकुश्यन है, होने थे समस्या की आरी है, जड़ा अपनों बहा दिते है, एक कनफ्यूजन है, मैं इस तो पहला है कि छोटी जी उदारन समझाना, स्पीड ते गल करने हैं, अपना गल कर दे हैं मोटर साइकल है, उस सथ किलोमेटर प्रतिक का अं दूरी तै करते हैं, वो किन्नी तै करते हैं, सथ किलोमेटर है ना, अगर हाँ सडक है, for example, सपोज हाँ सथ किलोमेटर है, ता एक कंटे विच मोटर साइकल या कार, जड़ी दूरी तै करूगा, उस सथ किलोमेटर है, तो दूरी ता मतलत जे एस मैं थोड़ी जेदी पाशा बदला, ता एक कंटे विच जेड़ी ओस टाइम सडक दी चुड़ाई होगी, या सडक दी लंबाई होनी है, आज चीज होनी है, वो किन्नी होनी है, सथ किलोमेटर, सडक दी लंबाई किन्नी होनी है, सथ किलोमेटर होनी है ना, सेम इत्थे आ गया, इस वहाँ आना पानी च जा रहा होना है उस बहा आते जा रहा होना है उस दी जड़ी लंबाई होनी है और किन्नी होनी है दास किलोमेटर दी तै करनी है तो लंबाई दा बेसिक मतलब फिर उत्थे की हो गया उचाई हो गया समझाई गल ता एक कंटे वेच लंबाई या उचाई उचाई क्योंकि प्रेमें उरे फ्लो देता फ्लो दा मतलब टाइमिंग होगी देखो ज़िए एक कांट आप अद्धा मिंटर भी देता है ना अद्धा अती मिंटर भी देता है तो यह चीज थे थोड़ा पहुंट आ लखांगे ता एदे विच जड़ी लंबाई होगी किन्नी होगी 10 किलो पानी दी उस नैर दे विच लंबाई होनी है वो किन्नी होनी है ए हो गया पहला फंडा हुणा आपना चल देहां अगले दे अगला की कहन दे है प्राब्लम ने थे आगई खेत तरफाल दे उचारी खेत किसी शेप चाहे आप अनु नहीं पता चौरस है गोल शेप चाहे किस शेप चाहे नहीं पता पर जो दो खेतरफल ते एच देदी ता एक चीज़ उनमें दाज़ दा ता उत्थे जड़े आयतन दा एक फॉर्मूला हुंदा है कि हुंदा है अदा आरदा खेतरफल गुना उच्छाई एक स्पेशल फॉर्मूला है नाइन्थ क्लास वी तुसी थोड़ा बहुत है डिसकस किता होने ता हुर्म कोश्चन की कह रहे हैं देखोते हैं अन्ना नैर है उदे चड़ाई देती डूगाई देती वहाँ देता वहाँ आदा एक कंटे च ओज दिल नमभाई देती कहने ओज जड़ा पानी सी ती मिंट दे विच पिन्ना आवी है ना पिस थी मिंट बीकेरफ़ल एक कंटे ता पहले रहाँ दा अद्धा आँ हो दिया है तहुन की कहा रहे है कुश्चन ती मिंट विच्च हुन कुश्चन ते आ रहे हैं अग्जेक्ट आपां नैर विच्च जेड़ी पानी दी मत्रे उसारा दा सारा पानी कि थे गया खेट विच्च पानी दी मत्रा दे की हो गया बरापर हो गया एक कांट दे कोडिंग देता आप three minutes दी गल करनी है तीम मिंट चापाए पता कर लेता जिनना तीम मिंट दे विच नैर दा पानी सी ओहो खेट दे विच चला गया सेंचाई होगी कोशन नुआ पहल कर दांगे अध्य हो गया लंबाई गुना चड़ाई गुना उचाई एथे अपना की हो गया देखो खेट तरफल गुना उचाई एकाईया सारे लिया सेम ने लंबाई आगी पंच गुना हजार गुना सौ चुडाई आगी छे उचाई आगी एक पॉइंट पंच खेट तरफल आपा पता करना है एच हो गया आठ सेंटीमिटर ठीक पॉइंट हटाया दास एक जिरो नाज एक जिरो काट गी आठ दी उद्दर जाके की होगी वांड होगी ता फिर खेट तरफल की दे बरबर आगया इस नों आपा हल करदांगे पांच गुना हजार गुना दास गुना छे गुना पंदरा वटे अठ एस सिद्दा काट रहे ह एक सो पच्ची गुना करदे ऋ पंदरा चिके नबे नबे दा नो सो पंताली सो पंताली सो नों एक सो पच्ची नाल गुना करनी है जीरो आठ चलती है सिद्धा 55 दा पहड़ा परसल देओ वलन गुड़ा नी सिद्धा कर दो 55 पाजा 25 बाई 55 दो नब्बे दे बाई 112 ग्यारा 55 दे ग्यारा च्छपंजा ता ए आ गया 56 सो पच्छी वर्ग सेंटीमिटर इन आ अपने को ले की आ जाने ओस खेत दा खेत तरफाल आ जाने था यह आपना फ्लो आला कोशन एक दो एक्जांपल्स आपा होर लेके चल दे हाँ यह नू क्लियर करने लई नेक्स कोशन दे चल दे हाँ आपा फ्लो आला कोशन यह है थोड़ाज आपा concept चेंज किता है की किता पतास दे हाँ केंदे एक किसान अपने खेत विच बनी दास मिटर व्यास वाली अते दो मिटर डुंगी वेलना का टैंकी वेलना का टैंकी या बेलन जिदा व्यास देता दास मिटर अर्द व्यास किनना हो गया दास दा अर्द का अर्द ता पांच मिटर दो मिटर डूंगी दा मतलब उचाई देती केंदे एक वेलना काड टैंक की है ओसनू अंदरुन्नी व्यास 20 सेंटीमिटर अर्द व्यास किन्ना हो गया वी दा अध 10 सेंटीमिटर एक पाइप दुवारा तैदा मतलब एक पाइप देती नैर नाल जोड़ता है जे पाइप विच पाइप पाइप विच पाइप वहा देता पाइप दा वहा ता पगल कर चुके हैं एक कंटे विच पाइप दी लंबाई उस पाइप विच किन्नी हो गया तिन किलोमेटर है ता ओ बेसिकली की हो गया उचाई तिन किलो मेटर हो गया ता कहने किन्ने समय बाद देखो फरक की सी पिछले कोश्चन की कहा सी ती मिन्टा मिच आपन टाइम दिता हो ऐसी लास्ट थी एथे टाइम कड़ने सिरफ इन आजा फरक पाया है हुन सबतों पहला इकाईयां देख दिया मिटर, मिटर, सेंटी मिटर, किलो मिटर ता सारे नूँ आपा बराबरी कहाईयांच करो या ता सारे नूँ मिटर आँच करो या सेंटी मिटर आँच करो या किलो मिटर आँच करो ता इजी बनान लिए आपा बचा ले जी कार्मयान या ए मिटर है गया ए हो गया 10 वटे 100 मिटर क्योंकि आपनों पता है 1 मिटर दे विच चे 100 सेंटी मिटर हो देने ए हो गया 1 वटे 10 मिटर 3 किलो मिटर 1 किलो मिटर दे विच 1000 मिटर हो देने ता ए हो गया 3 बुना 1000 मिटर हुने इते सब तो important question जो है आपस समा कडने तो थोनों सिद्धी जे कफंडा राजदा जदो समा कडना होवे ता जित्थे flow चल रहे है समा दी गल चल रही है उस दे आइतन दे नाल वंड करांगे flow किते है वहां किते है pipe ज़िच ता pipe दे आइतन दे नाल की होगी वंड ये उपर आगया ता वेलनाकार टैंक की दा आइतन की दे आगया बटे जो pipe दित्ती है उस दे सिद्धा लाज़ जित्थे time कटन है ता जित्थे flow है उनना वंड दो वेलनाकार दा फार्मूला होंदा है πाई आर दी दो एच pipe भी किस शेप चाहे वेलनाकार है ता एवी की हो गया पाई आर दी दो एच time किन्द है आप flow चल रहे है ता एदा मतलब एक कंट है पर कंट है चल रहे ते कंट है चोगा जे उनना पर मिनिट होंदा ता जो भी solve करके आंदा हो पर मिनिट चोंदा पाई नाल पाई वड़ी आर पंच गुना पंच एच आगया दो छोटी आर एक वटे दस गुना एक वटे दस एच किन्नी होगी तिन गुना एक हजार दो जिरवां दे नाल दो जिरवां कट गिया पाँज ओ पाँजी पच्ची पच्ची दुना पंजा वटे तिन पाँज वटे तिन कंटे इथे एक बहुत important चीज़ दा हुन तया अन रखना है बड़ीक simple जी ते minutely जी गल है पाँज वटे तिन कंटे एक सही दो वटा तिन कंटे तुसREE आगरें DC horse लैके चलों गल्ती करोंगे एक कंटा दो वटे तिम कंटे एक कंटा एक कंटेश साथ मिंट होंदे ने काट गया तप आपने कों की अंसर आगया एक कंटा चाली मिंट ता थोड़ा त्या आंच रखियो ता एक कांटा चाली मेंट दे विच जेड़ा हो पूरी परीजा होगी हुन क्वेश्चेंज आप बच्चेयों कर चुके हैं बड़े डिटेल्ज आप आप नो डिसकेस कर चुके हैं हरे एक टाइप बारे आप गल कर चुके हैं हुन समस्य आप तक कियां दिया जो एक बड़ी चीज कॉमन है इस टापिक दे फार्मूल्या देना अक्सर मैंनो एक अगल सुनन चांदी है कि सर टापिक ता समझ आगया पर की कर ये फार्मूल्य याद नहीं होंदे तब फार्मूल्या नो याद करन दे लई अप आए कज छोटी जी पोइं ते गल कर दे हैं जो मैं खुद लिखी है फार्मूल्या दी पोइं ते गल कर दे हैं किक यह रही है पोइं आओ साथियो गल सुना मा color is such स्लेंडर या बेलन दा है आएतन पाई यार्दी दो एच सिलेंडर दा है आएतन Pi आर दी दो H सुन अपने माता पिता अपने गुरू दी माता पिता आते गुरू दी ना किसे दियां चुठियां गल्णा विच आई क्यों क्यों कि कनावदा है आयतन लंबाई गुना चड़ाई गुना उचाई जी मस्त तू अपनी जिन्दगी ना किसे तो मच्छ क्यों क्यों की शंकूदा है आयतन एक वटा तिन पाई आर दिदो हैच हाँ आपा सारे हाँ आपा सारे एक दुजे तो पिन पिन हाँ आपा सारे एक दुज्जे तो पिन पिन क्यों? क्योंकि गोले दा है आयतन चार वटा तिन पाई आर दी तिन तब दोस्तो एक छोटी दी पोईम लिखी है आयतन दे फार्मूलियां दी उन्हें आप एक होर पोईम ते गल कर देयां जेश्च मैं सता दे खेतरफल ते गल कर रहे हैं कि उन्हें भी आपक किस वेनाल याद कर सक देयां पास भी सता दे खेतरफल दी पोईम दी बिल्कुल उसु भी आपक किस अकॉर्डिंग इजी वेनाल पॉजटिव गल्ला दे नाल याद कर सक देयां उस्ते अपगल कर देया तब पोईंग की कह दी है कर कम अपना अज ही नाच्छा डिसनू कल कर अपना कम अज ही नाच्छा डिसनू कल क्यों क्योंकि शंकू दी पास्वी सता दा खेटरफल है पाई आर एल प्यार दे छोटे आनू दे प्यार छोटे आनू वड़े आनू सतिकार दो क्यों क्योंकि गोले दी सता दा खेतरफल है चार पाई आर दी दो मनो ना मनो मेरी हर गल है सच मनो ना मनो हर कही होई मेरी गल है सच क्यों क्योंकि स्लेंडर दी पासवी सता दा खेतरफल है दो पाई आर एच इन आ मेरी आ गल्लानू पल्ले तु पाई इन ना मेरी आ गल्लानू पल्ले तु पाई espaço करना अवदी पास्वी सता अदा खेतरफल है दो गुना लंबाई प्लस चड़ाई गुना उच्चाई ता दोस्तो एह सी अपना टॉपिक सता अदा खेतरफल अदे आयतन थैंक यू